जय श्री राधे दोस्तों, Kp ki Vani चैनल में आपका स्वागत है। रोजाना राशिफल से संबंधित सभी प्रकार की जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल Kp ki Vani को जरूर सब्सक्राइब करें। अगर आपके जीवन में सेहत, रोजगार, कारोबार, परिवार, दाम्पत्य जीवन, प्रेम संबंध को लेकर कोई भी परेशानी है तो हमें मैसेज के जरिए जरूर बताएं, आपकी जरूर मदद की जाएगी। अगर आपको आपकी शादी के बारे में जानना है कि आपकी शादी कब होगी तो आप अपना जन्मदिन बताएं, आपकी जरूर मदद की जाएगी। प्लीज अधूरी जानकारी ना दें, इससे आपको समय पर जानकारी नहीं मिल पाएगी। अगर आप लव मैरिज को लेकर भविष्यवाणी पाना चाहते हैं तो अपना और अपने जीवन साथी का जन्मदिन बताएं, आपकी जरूर मदद की जाएगी। यह जानकारी आपको जन्मतिथि के हिसाब से दी जाएगी। इसमें बदलाव संभव है। यह बदलाव तब संभव है जब आप अपनी निजी जानकारी कुंडली बनाकर पाते हैं। इसके लिए आप Kp ki Vani से भी संपर्क कर सकते हैं। हम आपको कुंडली बनाकर आपकी शादी से संबंधित सभी प्रकार की जानकारी देने की कोशिश करेंगे। इसमें आपकी शादी कब होगी, कहाँ होगी, कैसे होगी, किस नाम से होगी, इससे करनी चाहिए, आपके जीवन साथी का रंग, रूप, स्वरूप, स्वभाव और आपकी लव मैरिज हो सकती है कि नहीं, आपका कैरियर, इन तमाम तरह की जानकारी आपको कुंडली बनाकर दी जाएगी। इसके अलावा आप कुंडली मिलान कर यह जानकारी प्राप्त कर सकते हैं कि आपका वैवाहिक जीवन कैसा रहने वाला है। साथ ही विवाह मुहूर्त की भी जानकारी पा सकते हैं। जैसा कि आपको पता है कि कुंडली मिलान में कई प्रकार के दोष भी बाहर सामने आते हैं। इन दोषों को दूर करने के भी उपाय बताए जाते हैं। आधुनिक समय में लोग कुंडली मिलान नहीं कराते हैं, तो आपको मैं सलाह देना चाहता हूं कि जब भी आपकी शादी तय हो समय कुंडली मिलान अवश्य कराएं। इसमें आपको गुण कितने मिल रहे हैं और दोष कौन से हैं, इसकी सही जानकारी मिल पाएगी। खासकर नारी दोष और भकुट दोष लगने पर शादी बिल्कुल ही ना करें। ऐसा करने से वैवाहिक जीवन बेहद ही कष्ट में बीतता है। आप Kp ki Vani से संपर्क करने के लिए eight five two one eight three five six seven zero पर कॉल अथवा व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में भी दिया गया है। नंबर एक बार और दोहरा देता हूं, eight five two one eight three five six seven zero. इस नंबर पर आप कभी भी व्हाट्सएप कॉल अथवा व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। आपको बता दें कि कुंडली बनाने के लिए मामूली शुल्क ली जाती है, जिसे आप गुरु दक्षिणा समझ सकते हैं और मेहनताना भी कह सकते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको उन तीन राशियों के बारे में बताने जा रहा हूं जिनकी शादी के योग जुलाई महीने में है। हालांकि यह समय मई महीने का है, किंतु आने वाले जुलाई महीने में इन तीन राशियों के शादी के प्रबल योग हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं कि गुरु के मजबूत रहने पर लड़कियों की शादी शीघ्र हो जाती है, तो उन जातकों की शादी जुलाई महीने में होने वाली है जिनका गुरु बहुत ही मजबूत है। इसके अलावा गुरु ग्रह के कुंभ राशि में प्रवेश करने से भी कई जातकों के शादी के योग बनने लगे हैं। ज्योतिष गणना के आधार पर आज मैं आपको उन तीन राशियों के बारे में बताने जा रहा हूं जिनकी शादी के योग जुलाई महीने में प्रबल हैं। तो आइए बारी बारी से जानते हैं। तो पहली राशि कन्या राशि है। कई वीडियो में मैंने बता रखा है कि कन्या राशि के जातकों की शादी बहुत देर से होती है, क्योंकि कन्या राशि के जातक मैच्योर किस्म के होते हैं और अपनी शादी अपने पांव पर खड़े होने के बाद ही करना चाहते हैं। अगर आपकी राशि कन्या है तो आपके लिए यह शुभ समय है कि जुलाई महीने में आपकी शादी के योग बन रहे हैं। हालांकि आपकी आयु 27 वर्ष से अधिक होनी चाहिए, उन जातकों के ही शादी के प्रबल योग बन रहे हैं। तो आइए इसके बारे में विस्तार से जानते हैं। तो पहले प्राथमिक जानकारी प्राप्त कर लेते हैं कि कन्या राशि के लिए जो है कुंडली अनुसार से अनुकूल वार, अनुकूल रत्न, स्वभाव, अंक, रंग, स्वामी, देव आदि कौन है। तो जन्म राशि कन्या के जातकों के नाम प से यानी कि पी से शुरू होता है। इनके राशि स्वामी बुध देव हैं और इनके आराध्य देव भगवान गणेश है। इनका भाग्यशाली रंग हरा है। भाग्यशाली अंक की बात करें तो 3 और 8 है। राशि धातु चांदी और सोना है, जबकि शुभ रत्न पन्ना है। राशि स्वभाव द्विस्वभाव है। राशि अनुकूल वार बुधवार, शुक्रवार तथा शनिवार है। राशि अनुकूल रत्न पन्ना, हीरा तथा नीलम है। राशि अनुकूल दिशा है। राशि तत्व पृथ्वी है और राशि प्रकृति वायु है। कन्या राशि के जातकों की शादी के योग 27वें वर्ष से बनते हैं और जुलाई महीने में आपकी शादी के प्रबल योग हैं। शीघ्र विवाह के लिए हर गुरुवार को केले की जड़ में हल्दी मिलाकर जल डालें, इससे शादी में आ रही देरी दूर हो जाएंगी। और कन्या राशि के जातकों की शादी की दिशा उत्तर होती है। उनकी शादी ASD नाम से होने की संभावना अधिक रहती है। हालांकि अगर आप मकर राशि के जातकों से शादी करते हैं तो वैवाहिक जीवन आपके यहाँ सुख में बीतने वाला है। अगली राशि तुला है। तो तुला राशि के जातकों की लव मैरिज भी हो सकती है और अरेंज मैरिज भी हो सकती है। आने वाले महीनों यानी कि जुलाई में तुला राशि के जातकों के शादी के योग 20वें वर्ष से बनने लगते हैं, जैसा कि आपको कई वीडियोस में बताए गए हैं। इसके अलावा उन जातकों के भी शादी के योग बन रहे हैं जिनकी गुरु मजबूत है। उन लड़कों की भी शादी के योग बन रहे हैं जिनका शुक्र मजबूत है। तो आइए बारी बारी से तुला राशि के बारे में विस्तार से जान लेते हैं। तो जन्म राशि तुला का नाम अक्षर र से शुरू होता है और इनकी राशि स्वामी शुक्र हैं। जैसा कि आपको बताया गया है कि शुक्र के मजबूत रहने पर आपकी शादी के योग बनेंगे। यह जानकारी लड़कों के लिए, जबकि लड़कियों के लिए गुरु मजबूत होना चाहिए। इनके आराध्य देव आराध्य देवी माँ दुर्गा है। भाग्यशाली रंग इनका सफेद है। भाग्यशाली अंक आपका 2 और 7 है। राशि धातु लोहा और चांदी है। राशि शुभ रत्न हीरा है। अगर हीरे की अंगूठी आप धारण करते हैं तो आपके लिए शुभ रहने वाला है। राशि स्वभाव चर है। कई ज्योतिष ऐसा भी कहते हैं कि हीरा रत्न पहनने से गुरु मजबूत होता है, तो लड़कियों को हीरा जरूर पहनना चाहिए। राशि अनुकूल वार बुधवार, शुक्रवार तथा शनिवार है। राशि अनुकूल रत्न हीरा, पन्ना तथा नीलम है। अनुकूल दिशा दक्षिण है। राशि तत्व वायु है और राशि प्रकृति सम है। अब आइए इनके बारे में जान लेते हैं। तो तुला राशि के लड़कों और लड़कियों की शादी के योग बीसवें वर्ष से बनते हैं और शादी के योग जो हैं जुलाई महीने में 2021 में सबसे अधिक हैं, यानी कि 2021 में जो है तुला राशि के जातकों के लिए जुलाई महीना सबसे शुभ रहने वाला है। तुला राशि के जातकों की शादी जीएमटी नाम से होने की संभावना अधिक रहती है। शादी अगर आप मेष राशि के जातकों से करें तो आपका वैवाहिक जीवन बेहद ही सुखमय बीतेगा। तुला राशि के जातकों को हर मंगलवार के दिन गरीबों में मिठाई बांटनी चाहिए। इसके अलावा मंगलवार का व्रत भी लड़के कर सकते हैं। लड़कियां गुरुवार का व्रत करें तो ज्यादा बेहतर होगा। लड़कियां गुरुवार के दिन साबुन और शैम्पू का उपयोग कम से कम करें। रात्रि में उत्तर पश्चिम की दिशा में सिर रखकर लड़कियां सोए और पूरब की दिशा में करके लड़के सोए। अपने कमरे में राधा कृष्ण जी की तस्वीर लगाएं और रोजाना सूर्य देव को लाल रंग मिला हुआ जल 3 बार अर्घ दें। इससे शादी में आ रही बाधा दूर हो जाती है। अगली राशि कुंभ राशि है, तो इनके आराध्य देव भगवान शिव हैं और इनके राशि स्वामी शनिदेव है। शनिदेव और शिव जी की कृपा से कुंभ राशि के जातकों की शादी के योग अप्रैल महीने से ही बन रहे हैं, क्योंकि 6 अप्रैल को गुरु ग्रह जो है वो कुंभ राशि में प्रवेश कर चुका है, इससे शादी के योग बन रहे हैं। हालांकि जुलाई महीने में बहुत ही प्रबल योग है। तो आइए इसके बारे में विस्तार से जानते हैं कुंभ राशि के बारे में। तो कुंभ राशि का नाम अक्षर सौ और गौ से शुरू होता है, यानी कि एस और जी से। इनके राशि स्वामी शनिदेव हैं और आराध्य देव शिव जी हैं। भाग्यशाली रंग इनका आसमानी होता है और भाग्यशाली अंक 10 और 11 होता है, यानी कि अगर 10 और 11 तारीख को आप कोई शुभ कार्य करते हैं तो उसमें सफलता अवश्य मिलेगी। राशि धातु चांदी और सोना है। राशि शुभ रत्न नीलम, अगर आप नीलम धारण करते हैं तो आपके लिए शुभ रहेगा। राशि स्वभाव स्थिर है। राशि अनुकूल वार बुधवार, शुक्रवार तथा शनिवार है। राशि अनुकूल रत्न हीरा, पन्ना तथा नीलम है। अनुकूल दिशा आपके लिए पश्चिम है। राशि तत्व वायु है। राशि प्रकृति सम है। कुंभ राशि के जातकों की शादी के योग 22वें वर्ष से बनते हैं और कुंभ राशि के जातकों को शीघ्र विवाह के लिए जल में काले तिल मिलाकर सोमवार और शनिवार को शिव जी को चढ़ाना चाहिए। इससे शिव जी प्रसन्न होते हैं और शादी में आ रही देर दूर हो जाती है। बात करें कुंभ राशि के जातकों की तो पी आर ए नाम से शादी होने की संभावना अधिक रहती है। हालांकि आप भी अगर मेष राशि के जातकों से शादी करें तो आपके लिए शुभ रहेगा। बार की बात करें तो बुधवार, शुक्रवार तथा शनिवार आपके लिए अनुकूल है और जुलाई 7 तारीख जो है आपके लिए सबसे शुभ है विवाह के लिए। तो विवाह अगर आप करते हैं, कुंभ राशि के जातक हैं, तो 7 जुलाई आपके लिए शुभ मुहूर्त है, क्योंकि इस दिन त्रयोदशी भी है। तो यह जानकारी आपको उन तीन राशियों के बारे में दी गई थी जिनकी शादी जुलाई महीने में प्रबल है, जिनकी शादी जुलाई महीने में होने वाली है। इस वीडियो में बताई गई जानकारी ज्योतिष, पंचांग, मान्यताओं और धर्म ग्रंथों से दी गई है। हमारा उद्देश्य महज आपको सूचना पहुंचाना है। आप इसे सूचना हेतु ही लें। इसके अतिरिक्त अगर आप इनको मानते हैं, अपनाते हैं अथवा उपयोग करते हैं तो इसके आप स्वयं जिम्मेवार हैं। इसके लिए आप Kp ki Vani से भी संपर्क कर सकते हैं, अन्यथा आप अपने नजदीक के किसी प्रकांड पंडित अथवा ज्योतिष से अवश्य सलाह लें और उनसे अपनी कुंडली जरूर दिखवाएं। दोस्तों, ज्योतिष गणना के आधार पर आपको यह जानकारी दी गई थी, इसमें बदलाव संभव है। यह बदलाव तब संभव है जब आप अपनी निजी जानकारी कुंडली बनाकर प्राप्त करते हैं। इस तरह की अन्य वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल के डैशबोर्ड अथवा प्लेलिस्ट पर जाएं और अपनी राशि अनुसार वीडियो जरूर देखें। तो दोस्तों, आपको यह जानकारी कैसी लगी, लाइक, कमेंट और शेयर कर हमें जरूर बताएं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। माता रानी कृपा से आपके चेहरे पर हमेशा मुस्कान बनी रहे, आप सौ परिवार स्वस्थ एवं सुखी रहें। आप सभी के प्यार और स्नेह के लिए आप सबको हृदय की गहराई से धन्यवाद करता हूं। आप लोग इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहें। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आपसे विदा लेता हूं कि जल्द एक नए वीडियो और एक नई जानकारी लेकर आपके समक्ष हाजिर रहूंगा। तब तक के लिए इस नाचीज दोस्त को इजाजत दें। आप जहां रहे मस्त रहे, स्वस्थ रहे, व्यस्त रहे। माता रानी कृपा आप पर बनी रहे। विषम परिस्थिति में भी परमपिता परमेश्वर की कृपा बनी रहे, यही शुभकामनाएं हम आपके लिए करते हैं। एक नए वीडियो में फिर से मिलते हैं। नमस्कार, जय श्री राधे दोस्तों, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय वाहेगुरु।